कुछ लोगों की लापरवाई, कुछ लोगों की गलत सोच आपको, आपके बच्चों को, आपके माता पिता को, आपके परिवार को, आपके दोस्तों को, और आगे चल करके पुरे देश को बहुत बड़ी मुश्किल में जोंग देंगी अगर ऐसी लापरवाही जारी रही तो भारत को इसकी बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ सकती है और ये कीमत कितनी चुकानी पड़ेगी इसका अंदाजा लगाना भी मुश्किल है साथियों पिछले दो दिनों से देश के अनेग भागों में लॉकडाउन कर दिया गया है राज्य सरकार के इन प्रयासों को बहुत गंबीरता से लेना चाहिए हेल्थ सेक्टर के एक्सपर्स और अन्य देशों के अनुभवों को ध्यान में रखते हुए देश आज एक महत्वपून लिलने करने जा रहा है आज रात आज रात बारा बजे से पूरे देश में ध्यान से सुनिये पूरे देश में आज रात बारा बजे से संपूर देश में संपूर लोकडाउन होने जा रहा है हिंदुस्तान को बचाने के लिए हिंदुस्तान के हर नागरिक को बचाने के लिए आपको बचाने के लिए आपके परिवार को बचाने के लिए आज राज बारा बज़े से गरों से बाहार निकलने पर पूरी तरह पाबंदी लगाई जा रही है देश के हर राज्य को, हर केंद्र सासित प्रदेश को, हर जिले, हर गाउ, हर कस्पे, हर गली, मौले को अब लॉकडाउन किया जा रहा है ये एक तरह से कर्फ्यू ही है जनता कर्फ्यू से भी कुछ कदम आगे की बात, जनता कर्फ्यू से जरा जाजा सक्त कोरोना महामरी के खिलाप, मिननायक लड़ाई के लिए ये कदम अब बहुत आवश्यक है निश्चित तोर पर इन लॉकडाउन की एक आर्थिक कीमत देश को उठानी पड़ेगी लेकिन एक एक भारतिय के जीवन को बचाना, आपके जीवन को बचाना, आपके परिवार को बचाना इस समय मेरी भारत सरकार की, देश की हर राचे सरकार की, हर स्थानीय निकाई की सबसे बड़ी प्रात्विकता है और इसलिए मेरी आप से प्रार्थना है, और मैं हाद जोड़ के प्रार्थना करता हूँ कि आप इस समय देश में जहां भी हैं, वहीं रहें, अभी के हालात को देखते हुए देश में ये लोकडाउन 21 दिन का होगा, तीन सब्ता का होगा और जब मैंने पिछली बार आप से बात की थी, तब मैंने आप से कहा था कि मैं आप से कुछ सब्ता मांगने के लिए आया हूँ आने वाले 21 दिन हर नागरिक के लिए, हर परिवार के लिए बहुत ही महत्वपून है हेल्थ एक्सपर्स की माने, तो कोरोना वाइरस की संक्रमन साइक्ल तोडने के लिए कम से कम 21 दिन का समय बहुत एहम है, अगर ये 21 दिन नहीं संबले, तो देश और आपका परिवार 21 साल पीछे चला जाएगा, अगर ये 21 दिन नहीं संबले, तो कई परिवार हमेशा हमेशा के लिए तबाह हो जाएगे, और मैं ये बात एक प्रधान मंत्री के तौर पर नहीं आपके परिवार के सदस्य के नाते कह रहा हूँ,